हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी एकदम मज़ेदार से पनीर के पराठे यह पराथे हम बिल्कुल धाबे स्टाइल में बनाएंगे जैसे धाबे मिलते हैं बड़े बड़े एकदम स्टफिंग से भरे हुए वैसे ही पराथे आज हम घर पे बनाके तयार करेंगे और इनको बनाना बहुत ही आसान है कुछ छोट छोटी टीप्स हैं जो मैंने इस वीड पनीर लिया है और यह पनीर मेरे घर का ही बना हुआ है मैंने अपने घर पे बना के तयार किया है सारे हफ्स डालके जिसे और भी ज़्यादा स्वादिश्ट हो गया है इसकी रेसिपी में बहुत जल्द आपके साथ सेर करूँगी पनीर को हम अभी साइड में रख देंगे और पहले आटा गूत के तयार करेंगे जिसे कि जब तक स्टफिंग हम बनाएंगे तब तक आटा भी हमारा अच्छे से फूल के तयार हो जाएगा तो मैंने ये दो कटोरी गेहूं का आटा लिया है इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे पराठे को करारा और सोफ्ट बनाने के लिए अब मैं इसमें डालूंगी एक से डेढ़ चमच ये दूद की मलाई अब इसके जगह चाएं तो एक चमच घी भी डाल सकते हैं या फिर एक दो चमच तेल भी डाला जा सकता है अब इन सभी चीज़ों को मिक्स करके हम सोफ्ट डो लगा के तयार करेंगे जब भी आपको इस टब पराठा बनाएं आटा थोड़ा सा जैसा आप चपाती का लगाते ने उससे थोड़ा सा सोफ्ट ही लगाएं अगर आपने बहुत ज़्यादा हार डाटा लगा लिया ना तब भी आपके पराठे फट जाएंगे बहुत ज़्यादा आपको पतला भी नहीं करना है लेकिन जब हम चपाती बनाते हैं उससे हलका सा आपको सोफ्ट ही रखना है तो दो कटोरी आटे के लिए मेरा देड़ गिलास पानी लग गिया है और आटे को अच्छे से गूतना है थोड़ा सा टाइम देखे जिससे की एकदम चिकना हो जाए इसपे अगर आप थोड़ी से यहाँ पर मेहनत करेंगे ना तो आपके पराठे बहुत बढ़िया और गूतने के बाद इसको रेस्ट पर आपको जुरूर रखना है कम से कम 15-20 मिनिट या आपके पास समय है तो आप आधे गंटे के लिए भी रख सकते हैं यह सेम आप चपाती वगरा बनाने के लिए भी कर सकते हैं अगर आटे को थोड़ा सा रेस्ट दे देंगे तो आप देखेंगे आपकी रोटियां बहुत ही अच्छी बनेंगी उपर से मैंने थोड़ा सा घी लगा के इसको चिकना कर दिया है ताकि पपड़ी भी ना आए आ अब इसको ढखके साइड में रख देंगे और जब तक हमारा आटा सैट होगा हम अपने पनीर के स्टफिंग तैयार कर लेंगे तो मेरा होम मेड बहुत बढ़िया वाला पनीर है यह वाला पनीर मैंने जो मक्षन बनाने के बाद दूद बच जाता है उससे बना के तैयार कि बहुत टेस्टी बनता है और वह दूद भी बहुत गाडा गाडा बचता है मक्षन बनाने के बाद क्योंकि मैं हमेशा अपने मलाई को फ्रीजर में स्टोर करती हूं तो उसके बाद जो भी दूद बचता है नीचे उससे मैं पनीर बना लेती हूं आप चाहें तो इसको गर ज्यादा इसका पानी निकालना है मतलब थोड़े दस-पंदरा मिनट ज्यादा आपको इसको कपड़े में बांध के रखना है यहां पर मैंने एक टुकडा द्रक्का भी देखे कद्दू कस कर दिया है अब इसमें कुछ सूखे मसाले एड़ करेंगे तो सबसे पहलेद मैं इसमें डालूँगी दो प्याज जो मैंने बारिक बारिक चोपर में काट के ले ली है अब आफ हाथ से भी काट सकते हैं तीन हरी मिर्च भी मैंने इसी में काट के रखी है बिल्कुल आज हम ढाबे वाले पराथे बना रहे हैं एकडम स्पाइसी सी और बहुत मज़ेदार बनाएंगे प्यास डालने से पराथे का पनीर के पराथे का टेस्ट भी बढ़ जाएगा और बच्चों को बहुत पसंद आता है ये तो सबसे पहले मैंने डाल दिया है ये आदी चमच हल्दी पाउडर एक बड़ा चमच भर के मैंने लाल मिर्च पाउडर भी लिया है थोड़ा सा मैं इसमें कास्मेरी जो मिर्च का पाउडर आता है वो भी डालूंगे उससे कलर अच्छा आएगा स्वाद के अनुसार इसमें नमक डालेंगे मैंने एक बड़े चमच के जितना नमक डाला है आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डाल सकते हैं और आप इसमें चाहें तो थोड़ा सा लैसुन और हरी मिर्च को कूट के भी डाल सकते हैं उपर से डालेंग मैंने ले लिया है खड़ा धनिया इसको हाथ से क्रस्ट करके डालूंगी मैं यह आप दरदरा सा पीस भी सकते हैं इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है सारे मसालों को डालने के बाद अब हमें इनको पनीर के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है और पनीर आप देखिए इसी तरह का आपको भी रखना है यह बहुत ज्यादा गीला नहीं है एकदम ड्राई भी नहीं करना है लेकिन यह गीला भी नहीं है ज्यादा अगर गीला पनीर इसे बराबर सारे पराथो में आपकी स्टफिंग भी चली जाएगी और आपका काम भीजी हो जाएगा एक बॉल उठाइए और उसको अपने पराथे में भरके फटा फट से पराथे आप बना सकते हैं चाहें तो आप इसको थोड़ी देर के लिए फ्रिज में भी रख सकते है 10-15 मिनट के लिए डिरेक्ट बना सकते हैं तो सारी बोल मैंने बना ली और तब तक हमारा आटा भी अच्छे से सेट हो गया तो मैंने देखी नोर्मल जो चपाती बनाते हैं उससे थोड़ा सा ज्यादा आटा ले लिया है और इस पे सूखा आटा लगा के पहले इसको इसतरा से कटोरी की तरह बना लेंगी और जोट ये बोल बना के रखी हैं वो इसके अंदर डाल के अब इसको सील कर देंगे बिल्कुल सिंपल तरीका है अच्छे से सील करने के बाद उपर से इसको दबा देंगे और फिर से इसका पेड़ा बनाएंगे फिर से सुखा अटा लगाके इसको थोड़ा सा हाथ से इबढ़ा देंगे ताकि जो स्टफिंग हमने डाली है ना वो पूरे पराथे में अच्छे से आ जाए फैल जाए पूरे पराथे में एक ही जगे रह जाती है तो भी कई बार पराथा फट जाता है तो पहले आपको इसक प्रेसर डाल दिया उससे भी पराथा फट सकता है बिल्कुल हलके हलत के हाथ से जितना बड़ा आप चाहें इसको बड़ा सकते हैं यह बिल्कुल नहीं फटेगा और स्टफिंग आप देखें कैसे पूरे पराथे में आप देखी सकते हैं एक वली दिखाई दे रही है इधर म बढ़ाते हुए इसको एक कटोरी का अकार दे देंगे और फिर जो हमने बोल बनाई है वो इसके अंदर डाल देंगे और इसको अच्छे से सील करेंगे पहले इस तरह से उसके बाद जो ऊपर एकसेस आटा है इसको भी पूरे को दबाते हुए फिर से लोई बना लेंगे औ फिर से इसको हाथ से बढ़ाएंगे ताकि स्टफिंग अच्छे से फैल जाए थोड़ा सा हाथ से बढ़ाने के बाद ही आपको इसको बेलन से बेलना है एक भी पराठा नहीं फटेगा आपका गरेंटी से बस आपको कुशी बातों का ध्यान में रखना है पनीर को आपको न पहार ना चोड़ें क्योंकि मसाले डालने के बाद मसाले भी थोड़ा सापना मोईस्चर छोड़ देते हैं एक तरफ से देखिए पराठा सीख गया था इसको हम अच्छे से घी या बटर लगा के से लेंगे घी से बटर से पराठे बहुत अच्छे बनते हैं आप चाहें त दोनों तरफ से अच्छा क्रिस्पी करा रहा होने तक पराठे को सेखना है गैस का फ्लेम लोटू मीडियम पर रखिए ताकि अच्छे से सीख जाए और बहुत बढ़िया फूल जाएगा अभी पराठा देखिए देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है और पराठा बहुत अच्छे से फूल भी गया है अगर पराठा फटेगा नहीं तो अपने आप ही फूल जाता है वो फूलता नहीं है इसी रीजिन से कि हमारे जो पराठे हैं वो कई बार फट जाते हैं तो फिर वो फूल नहीं पाते तो दोनों तरफ से देखिए मैं दबा दबा के सेखा है कितना अच्छा कलर आ गया इसको आप दही अचार या फिर ऐसे ही खाएंगे ना बहुत मज़ेदार लगेगा और यही तरीके से हम अपने सारे पराठे सेखेंगे एक तरफ से जब इस तरह से ब्राउन चित्ती आ जाएंगे तब इस पे घी लगा देंगे गैस आपको बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं रखनी है उससे फिर क्या होगा पराठा करारा नहीं बन पाएगा जल जाएगा पराठे में करारा पन लाने के लिए उसको मद्दम मद्दम आज पे सेखना ही जरूरी होता है तो दूसरा पराठा भी सिख गया यह देखिए कितना बड़िया पराठा सिखा है बहुत ही टेस्टी है मज़ेदार से हमारे पराठे सिख के तयार हुए है और कोई चांज नहीं है यहाँ पर एक भी पराठा फटने का बिल्कुल अच्छे पराठे बनेंगे आपके सारे ही और सारे पराठे मेरे फूले फूले बने हैं तो दोस्तों उमीद करती हूँ आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो प्लीज एक लाइक जरूर कर दें चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें अपने फैमली और फ्रेंस के साथ ज़्यादा से ज़्यादा सेयर भी करें इन पराठो को आप गर्मा गरम खिलाईए वैसे ठंडे होने के बाद भी बहुत टेस्टी लगते हैं लेकिन गरम पराठे खाने में तो अपना आई का लगी मजा है उपर से थोड़ा मक्षनिया घी रख दीजिए तो दोस्तों आज के लिए इतना ही जल्दी मिलेंगे नई रेसिपी में तब तक लिए आप सभी को गुडबाई खुश रहें स्वस्त रहें मस्त रहें